हेलो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम लोग देखेंगे H P Neverstop series printer में जो इमेजिंग ड्रम लगता है 104A का, उस ड्रम को कुछ दिन यूज करने के बाद प्रिंटिंग में वाइट लाइंस आ जाता है। आज इस वीडियो में हम लोग देखेंगे इस प्रॉब्लम को हम लोग कैसे इजीली सॉल्व करेंगे। सबसे पहले इस ड्रम में इस साइड में जो तीन स्क्रू है इसको खोल लेना है और दूसरा साइड में यहाँ पर भी आप लोग देख सकते हो, यहाँ पर भी तीन स्क्रू है। इन तीनों स्क्रू को खोल लेना है, बाकी कुछ नहीं खोलना है। यहाँ पर इस ड्रम को अच्छी तरीके से पकड़ के स्क्रू को खोल लेना होगा, क्योंकि दूसरा जो प्रिंटर है एचपी का, उसके कंपेयर में ये जो ड्रम है ये बहुत बड़ा है साइज में। और ड्रम को ठीक तरीके से पकड़ के इस कैप को हटा लेना है। देखिए यहाँ पर बहुत सारा पेनियम लगा हुआ है, इसको ठीक तरीके से पकड़ के रखना होगा। और दूसरा जो साइड में, दूसरा साइड का जो कैप है इसको भी हम लोग इससे निकाल लेंगे। इसके नीचे साइड में एक लॉक होता है, उसको ठीक से खींच के निकाल लेना होगा। और ड्रम को अच्छी तरीके से पकड़ के इस तरीके से ऊपर में लेकर, इस तरीके से लेकर हम लोग नीचे वाला हिस्सा को धीरे से हटा लेंगे, क्योंकि यहाँ, यहाँ से डस्ट इमेज नीचे गिर जाता है। और थोड़ा सा डस्ट तो नीचे गिरेगा ही, आप लोगों को नज़रअंदाज करना होगा और डरना नहीं बिल्कुल। यहाँ पर इस पोर्शन को कुछ छेड़खानी नहीं करना है। ये सेक्शन में हम लोगों का काम है, थोड़ा सा ही काम है। ये जो ब्लेड यहाँ पर लगा हुआ है, इस ब्लेड को खोल लेना है। इसके लिए दो स्क्रू हम लोगों को खोल लेना है।
इस ब्लेड को ठीक तरीके से साफ कर लेना है कुछ कपड़ों के मदद से। इस वाइट लाइन का मेन प्रॉब्लम यहाँ से ही आता है। जब ये प्रिंटर बहुत ज़्यादा टाइम यूज होता है तब प्रिंटर हीट हो जाता है और हीट के दौरान जो डस्ट इमेज होता है वो इस ब्लेड में कुछ कुछ पोर्शन में लगकर सूख जाता है और वहाँ से ही वाइट लाइंस आ जाना स्टार्ट हो जाता है। यहाँ पर आप लोग फ्रेंड्स देख सकते हो जो इस, ये जो पेनियम है वो निकल के चला आता है। तो इस चीज़ को आप लोगों को ध्यान में रखना होगा, जो इस ड्रम को खोलने के टाइम ये पेनियम इधर उधर गिर ना जाए। और उसके बाद इस ब्लेड को जैसा था वैसा ही लगा लेना है। और जो स्क्रू हम लोगों ने निकाला था वो दो स्क्रू को यहाँ पर फिर से ठीक तरीके से टाइट कर देना है। यहाँ पर दो स्क्रू अगर लूज रह जाएगा तो आपका प्रिंट नहीं आएगा। और फिर से हम लोग ये सेट कर देंगे, इसको देखकर फिर से सेट कर देंगे ठीक से पकड़कर। और नीचे वाला हिस्सा इस तरीके से पकड़ के रखना होगा। ये पोर्शन इधर उधर हिलेगा तो यहाँ से डस्ट इमेज नीचे गिरता रहेगा। तो फिर ठीक तरीके से इसको पकड़ के ये ये दोनों कैप को हम लोग लगा लेंगे ठीक से, जैसा था वैसा ही। और जो स्क्रू हम लोगों ने निकाला था वो स्क्रू को फिर से टाइट कर देंगे। और ये जो ब्लू कलर का लेजर बीम दिख रहा है इसको ज़्यादा टच या स्क्रैच लगना नहीं चाहिए।
अभी हमारा जो इमेजिंग ड्रम है वो रेडी हो गया। अभी आप लोग इसको प्रिंटर में लगाकर प्रिंट लेकर चेक कर सकते हो। आप लोगों का जो वाइट लाइनिंग का प्रॉब्लम आता था वो बिल्कुल ही चला जाएगा। और कपड़ों की मदद से आप इस ड्रम को साफ़ कर लीजिए। जो इधर उधर जो डस्ट लगा हुआ है उसको आपको ठीक तरीके से साफ़ करके फिर से प्रिंटर में लगा देना है और प्रिंट आउट लेके चेक कर लेना है जो ये प्रिंट सही आ रहा है कि नहीं।